हेलो फ्रेंड्स वेलकम टाइम टिवी किचन आज में शेयर कर रही हूं भर्मा बिंडी की रेस्पी यह बर्मा बिंडी की रेस्पी मैंने बिल्कुल इजी और कुईक वे में बनाई है आपको बहुत पसंद आएगी बहुत ही स्वाथी सब्जी रेडी होती है यह चलिए स्ट करते हैं बर्मा बिंडी की रेसिपी इसके लिए मैंने यह बिंडी ली है मैंने नोर्मल बिंडी से चोटा साइज लिया है बिंडी का आप देख सकते हैं बर्मा बिंडी की रेस्पी में वही बिंडी बेटर रहती है यह देखे आम में इसका टॉप रिमॉव कर दूंगी औ देखिए ऐसे ऐसी में सारी बिंडी के टोप रिमूव करके इसको ऐसे कट पालूंगी यह देखिए सारी बिंडी मैंने रेडी कर लिए यह देखिए फर्मा बिंडी के लिए मारी बिंडी रेडी है आप एक बाउल ले लेंगे नमक डाल देंगे हल्दी पोडर डाल देंगे इसमें धन्या पोडर डाल देंगे अम चूर पोडर डाल रहे हूं मैं इसमें लाल मिर्ष पोडर एड़ कर देंगे इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए ऐसे ये मैंने मसाले सारे अच्छे से मिक्स कर लिये आप मसालों को अपनी सब्जी की क्वांटिटी के हिसाब से ही बनाए जितने आपकी सब्जी में मसाले आप regular पाते हैं उसी हिसाब से अब बिंडी को ऐसे open करेंगे और इस तरह से इसमें मसाला भर देंगे ये देखिए ऐसे सारी बिंडी में ऐसे ही मसाला भर लूँगी बर्मा बिंडी की रेसिपी में मैं आपको बिल्कुल एजी तरीके से और स्वादिश रेसिपी बना के दिखाऊंगी आप इस तरह से जरू ट्राइ करें ये देखिए बिंडी मैंने रेडी कर लिए सारे मसाला भर के ये थोड़ा सा मसाला हमारा बच गया इसे हम सब्जुन में यूज़ करेंगे कड़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है क्योंकि बर्मा बिंडी की रेसिपी जो है वो सरसों के तेल से मुझे ज़्यादा पसंद है इसलिए आप रिफाइंड ओल भी यूज़ कर सकते हैं जीरा डाल दिये मैंने तेल में अच्छे से गरम कर लेंगे इसे फोड़ इसी में अजवैन यूज़ कर रही हूँ यह ओप्शनल है अनियन डाल देंगे अनियन को मैंने फाइनली चोप कर लिया है अनियन को हमने भूणना नहीं है हरी मिर्चो को मैंने स्लाइसीज में काटा है यह भी डाल देंगे कब्डू कस करा हुआ अद्रक डाल देंगे अब यह जो हमारा मसाला बच गया था हम सारा इसमें एड़ कर देंगे अच्छछा अच्छा मिक्स कर लेंगे आनियन को भूनना नहीं है एह नियान हमारा भींड़ी आपकर देंगे इसमें मिक्स कर लेंगे यह देございます इस तरह से, बहुत बढ़िया भिंडी की रेस्पी रेडी होती है ये, और पांच मिनट में रेडी हो जाती है, हम इसे ढखके 2-3 मिनट तक लो फ्लेम पे रख दूँगी, 2-3 मिनट के बाद हम इसे थोड़ सा स्टर्ड कर लेंगे, ये देखे ऐसे भिंडी हमारी पकने लगी है, आप देख सकते हैं, विंडी बहुत जल्दी पक जाती है, ये देखे मिक्स करने के बाद में दो मिनट के लिए इसको फिर से रखोंगी ठके, ये देखिए, विंडी हमारी अच्छे से पक चुकी है, आप देख सकते हैं, अनियन भी हमारा भून गया है, अब मैं गैस की फ्लेम को ओफ कर दूँगे, एक मिनट तक इसको ओपन ही भून लेंगे, ये देखिए, ऐसे मीडियम फ्लेम पे, अब मैरे गैस ओफ कर दिया है, अब इसको हम ढके रख देंगे, दो से तीन मिंट में ये स्टीम में और अच्छे से पक जाएगी, अब हम इसे सब करते हैं, ये देखिए, बिंडी पे हमारा बहुत अच्छा कलर आया, आप देख सकते हैं, ये देखिए, भर्मा बिंडी की सबजी हमारी रेडी है, विल्कुल परफेक्ट बर्मा बिंडी बनी है ये, अब ये मेरे पास अनियन रिंग्स हैं, मैं इसे सो गार्निश कर दूँगी, अब भी इस रेसिपी को जुरू ट्राई करें और मुझे अपना फीडबेक दें, थैंक यू पर वाचिंग एम टीवी किच्छन,